ये मनमोहक और रंगारंग तस्वीरे हैं जालोर महत्सव की जहां तीन दिवसिये जालोर महत्सव का आयोजन किया गया परेटन विभाग जिलाप्रिशासन और जालोर विकास समिती की उपस्तिती में सोमवार को जालोर महत्सव का आगास ध्वज लहरा कर किया गया तीन दिवसिये जालोर महतसब में भवे शोभा यात्रा निकाली गई थी इसके बाद संस्कृतिक प्रतियोगिता और गैर नृत्य का आयोजन किया गया साथ ये जालोर की संस्कृति से जुड़ी जांकिया भी निकाली गई थी और विभिन तरह की खेल प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया गया था जिसमें घुड़दौर बेहत खास रही घुड़दौर में विभिन राज्जियों से आई लोगों ने बढ़ चाड़ कर हिस्सा लिया था तीन दिवसिये जाला और महुटसव में विभिन तरह की खेल प्रतियोगिताओं के आयोजन के साथ-साथ विभिन सांस्कूतिक कारेक्रमों का भी आयोजन किया गया तो वहीं पंचायत समिती सभागार में रंगोली प्रतियोगिता, साफा बांधू और म्यूजिकल चेयर प्रतियोगिता का भी आयोजन किया गया विभिनन कारेक्रम के आयोजन से तीन दिन तक चलने वाले इस महुटसव से जिले भर में धूम मची हुई थी आपको बता दें कि जालोर महुटसव की शिरुवात साल 2013 में जिले को परेटन के स्तर पर दिखाने के साथ साथ मनोरंजन और यहां की प्रतिभाओं को उभारने को लेकर की गई थी जिसके बाद हर साल इस महुटसव का आयोजन होता आ रहा है राजसान्ता के लिए जालोर से नरेश खिलेरी की रिपोर्ट